Singing reality show Indian Idol जल्द ही सोनी टीवी पर शुरू होने जा रहा है। ये शो 28 नवंबर से हर शनिवार और रविवार रात 8 बजे सोनी टीवी पर दिखाई देगा, जहां बेहतरीन सिंगर्स की सिंगिंग लोगों को एक बार फिर लुभाती नजर आएगी। इस शो को neha kakkar, हिमेश रेशमिया, विशाल ददलानी की तिगड़ी जज कर रही है और इस शो के होस्ट आदित्य नारायण है। पिछले सीज़न में भी यही कास्ट शो में जज और होस्ट के रूप में नजर आई थी। हालांकि पिछले टाइम नेहा शादीशुदा नहीं थी और इस बार न्यूली वेड neha kakkar ने दुबई हनीमून से वापस आकर शो की शूटिंग शुरू कर दी है और लगातार शो के प्रोमो जारी किए जा रहे हैं, जिसमें कुछ कंटेस्टेंट दिखाए जा रहे हैं और उनके बारे में बताया जा रहा है। हाल ही में जयपुर के shahzad ali का एक वीडियो सामने आया है, जिसकी गरीबी neha kakkar से देखी नहीं गई और उन्होंने उस कंटेस्टेंट को 1 लाख रुपए तोहफे में दे दिए। सोनी टीवी द्वारा हाल ही में शो का नया प्रोमो जारी किया गया है। इसमें जयपुर से ऑडिशन देने मुंबई पहुंचे shahzad ali ने हारमोनियम लेकर गाना गाया। अपना परिचय देते हुए शहजाद ने बताया कि वो गुजारा करने के लिए जयपुर में कपड़े की एक छोटी सी दुकान में काम करते हैं। बचपन में उनकी मां का निधन हो गया था, जिसके बाद नानी ने उन्हें पाला। इस पर जज विशाल ने पूछा कि आप जयपुर से यहाँ कैसे आए, तो जवाब मिला कि नानी ने बैंक से लोन लिया। आगे नेहा ने पूछा कि कितना लोन, तो शहजाद ने बताया 5000 रुपये। कंटेस्टेंट की बात सुनकर नेहा पूरी तरह से दंग रह गई और उन्हें खुश करने के लिए और उनका मनोबल बढ़ाने के लिए कहा कि मेरी तरफ से आपको और आपकी नानी को 1 लाख रुपए का छोटा सा तोहफा। नेहा का नेक कदम देखकर विशाल भी उनकी मदद करते नजर आए और विशाल ने उन्हें एक अच्छे गुरु का तोहफा दिया है। सिंगिंग रियलिटी शो 28 नवंबर से सोनी टीवी पर ऑन एयर हो जाएगा और इसकी शूटिंग जल्द दोबारा शुरू होगी। सोनी टीवी द्वारा शो के कई प्रोमो सामने आ चुके हैं, जिसमें कुछ कंफर्म कंटेस्टेंट के परिचय करा रहे हैं, जिसमें महाराष्ट्र की अंजलि और आशीष, राजस्थान की सवाई, उत्तराखंड से शानमुख प्रिया, पवनदीप और आंध्र प्रदेश से सिरीशा शामिल हैं। और इस बार शो की टैगलाइन फिर बदलेगा देश का मौसम रखी गई है। और पिछले सीज़न में भी neha kakkar को दरियादिली करते हुए देखा गया था और इस बार भी नेहा शो में यही करती नज़र आ रही हैं, जिस पर उन्हें सोशल मीडिया पर ट्रोल भी किया जाता है, क्योंकि नेहा कई बार बहुत Emotional हो जाती हैं, लेकिन उन्हें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उनके हज़ारों मीम्स सोशल मीडिया पर वायरल होते हैं, लेकिन वो हमेशा दरियादिली दिखाते हुए कंटेस्टेंट की मदद करती नज़र आती हैं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.